Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस सेट का बत्तीसवां प्रैक्टिस है। जैसा कि मैं M P work two three, U P T G T P G T, U P L T grade and B P S C T R E four के लिए एंड अन्य सभी Physical Education competition exam के लिए डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करा रही हूँ। आप मेरे साथ डेली बेसिस पे जुड़े रहिए। जैसा कि एम पी वर्ग टू और थ्री का जो नोटिफिकेशन है मेन एग्जाम का अभी तक नहीं आया है दोस्तों, बट आप डेली लगातार तैयारी करते रहिए। आपके सामने तीन चार एग्जाम हैं, U P L T grade, U P T G T P G T, M P वर्ग two three and B P S C T R E four. तो जैसा कि जो एम पी वर्ग टू थ्री है उसका नोटिफिकेशन अक्टूबर नवंबर में आने की संभावना है और वो लेट पर लेट होता जा रहा है, बट परीक्षा ज़रूर होगा और इतना लेट हो रहा है तो इसका कारण विभाग ही जाने दोस्तों, बट आप डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करते रहिए और तभी आपको सफलता मिलेगी। कंपटीशन का दौर बहुत आगे निकल चुका है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, बॉक्सिंग में एक राउंड की अवधि कितनी होती है? What is the duration of one round in boxing? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, एक बीट में तीन राउंड, बॉक्सिंग प्रतियोगिता में जो है तीन तीन मिनट के तीन राउंड होते हैं, ठीक है। तो एक राउंड की अवधि कितनी होती है? तीन मिनट। और कुल राउंड कितने होते हैं? तीन राउंड, ठीक है। तो तीन तीन मिनट के तीन राउंड होते हैं बॉक्सिंग में। क्वेश्चन नंबर टू है, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? When was the first session of the Union National United Nation held? तो दोस्तों सबसे पहले आप जानिए कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, यूनाइटेड नेशन, इसकी जो निर्माण हुआ था, गठन हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। और इसका प्रथम अधिवेशन 10 जनवरी 1946 के लंदन के वेस्ट मिंस्टर भवन में हुआ था। तो 10 जनवरी 1946 यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। जब इसका गठन पूछेगा तो 24 अक्टूबर 1945, प्रथम अधिवेशन पूछेगा 10 जनवरी 1946। क्वेश्चन नंबर तीन है, एक स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? The normal blood pressure of the healthy person. तो दोस्तों आपको पता है सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, सिस्टोलिक 120, डायस्टोलिक 80, ठीक है, तो 120 80 एम एम एच जी आपका रहता है, ठीक है। तो जैसा कि आप जानते हैं जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, निलय के संकुचन यानी कंट्रैक्ट होने के फलस्वरूप धमनियों में रक्त प्रवेश करता है एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी में। इस रक्त का जो दाब धमनियों पर पड़ता है उसे हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। सामान्य मनुष्य में रक्तदाब जो है एक सौ बीस अस्सी एम एम एच जी होता है और ब्लड प्रेशर को मापने का यंत्र होता है स्फिग्मोमैनोमीटर।
क्वेश्चन नंबर फोर है, चेचक के टीके की खोज किसके द्वारा की गई थी? The smallpox vaccine was discovered by. तो दोस्तों आप सबको पता है एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज किया था। किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने। और यह चेचक जो है जिसे हम स्मॉल पॉक्स बोलते हैं, वेरिवोला वायरस के द्वारा फैलता है। यह एक संक्रामक रोग है, इसका वायरस शरीर में तेजी से फैलता है। चेचक के रोगी का सबसे पहले बुखार आता है, फिर शरीर पर लाल लाल दाने निकल जाते हैं। तो चेचक जो स्मॉल पॉक्स होता है वेरिवोला वायरस से फैलता है, जबकि जो आपका चिकन पॉक्स होता है छोटी माता वो वेरिसेला वायरस से फैलता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में पहला अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कब आयोजित किया गया? When was the first international film festival held in India? तो दोस्तों भारत में सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव उन्नीस सौ बावन में आयोजित किया गया, जिसमें फिल्मी दुनिया के सारे जाने माने कलाकार उपस्थित हुए थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्थान पटियाला की स्थापना कब हुई? National Institute of Sports Patiala was establish in. तो कब हुआ था दोस्तों? आप सबको पता है एनआईएस की स्थापना सात जनवरी सात मई उन्नीस सौ इकसठ को हुआ था। इसी का बाद में नाम बदलकर NSNIS Netaji Subhash National Institute of Sports रखा गया था। यह इस खेलों का मक्का भी कहा जाता है, एशिया का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवन है, राष्ट्रमंडलीय खेलों का आरंभ कब हुआ? When did the Commonwealth Game begin? दोस्तों राष्ट्रमंडल खेलों का जो शुरुआत हुआ था वह 1930 हैमिल्टन कनाडा में हुआ था। कहाँ पे? 1930 में हैमिल्टन कनाडा में राष्ट्रमंडल खेलों का उत्सव आयोजन हुआ था। और सबसे पहले इसका आयोजन हुआ था ब्रिटिश अंपायर खेल के नाम से। फिर इसका नाम चेंज हुआ उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ चौवन तक यह प्रचलित रहा। फिर उन्नीस सौ अंठावन में इसका नाम बदलकर राष्ट्रमंडलीय खेल कर दिया गया। राष्ट्रमंडलीय खेल महोत्सव विश्व का दूसरा सबसे बड़ा खेल उत्सव है, पहला ओलंपिक है। यह खेल उत्सव प्रत्येक चार वर्ष के पश्चात किसी भी राष्ट्रमंडलीय देश में आयोजित किया जाता है। एंड बाईस, जो बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ था, याद रखिएगा। और तेईसवां जो है छब्बीस, दो हज़ार छब्बीस में विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्न में से कौन सी संवैधानिक संस्था शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण को संचालित करती है? Which are the following constitutional bodies governs physical education training? तो दोस्तों यह शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण को संचालित करती है राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा काउंसिल यानी परिषद यानी National Council of Teacher Education N C T E N C T E.
जिस जो एक संवैधानिक संस्था है जो शिक्षा तथा शिक्षा और शिक्षक प्रशिक्षण और शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण सभी का संचालन करती है। इसका गठन 17 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया था। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मानव शरीर में ग्लाइडिंग ज्वाइंट किसमें पाया जाता है? Where is the gliding joint found in the human body? तो दोस्तों यहाँ पे जो गर्दन है आपका पिवट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है। गर्दन किसके अंतर्गत आता है? पिवट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है। जैसे सिर्फ रोटेशन मोमेंट्स होता है, एक हड्डी का सीधा दूसरी हड्डी के नुकीले सिरे पर घूमता है। तो हमारा गर्दन जो है धुराग्र संधि जिसे पिवट ज्वाइंट कहते हैं, एंड जो हमारा रेडियस हड्डी अल्ना के ऊपर घूर्णन करती है, ये भी आपका पिवट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे ये जो है पिवट ज्वाइंट हो गया। कोहनी यानी एल्बो जो है, एल्बो ज्वाइंट, नी ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़, ये हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, जिसे हम कब्जा संधि या कोर संधि कहते हैं, जिसमें एक तल में गति होती है, जैसे दरवाजा एक तरफ घूमता है, ठीक है। एंड जो हमारा कुल्हा है यानी हिप जो है वो आपका बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, जिसका हड्डी का एक सिरा, गोल सिरा दूसरे हड्डी के कप के आकार की सिरों में फंसा रहता है। सभी दिशाओं में गति होता है। हमारा शोल्डर ज्वाइंट और हिप ज्वाइंट इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। तीन हम देख लिए, ए बी और डी। जो कलाई होता है, रिस्ट होता है दोस्तों, ये आपका कॉन्डिलाइट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, जो दो तलों में गति होती है, ठीक है। और रिस्ट ज्वाइंट यानी कि कलाई होता है, जबकि ग्लाइडिंग ज्वाइंट दोस्तों आपका एक हड्डी दूसरे हड्डी के, के ऊपर फिसलती है, जैसे कार्पस और टार्सस ज्वाइंट। तो कार्पस और टार्सस तो कलाई में ही होता है, इसलिए उस आधार पर यहाँ पे कोई ऑप्शन फिट नहीं बैठता है, तो कलाई को ही, रिस्ट को ही यहाँ पे मान लिया गया है। वास्तविकता में रिस्ट जो है वो कॉन्डिलर ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, लेकिन रिस्ट में ही आपका कार्पस और टार्सस जोड़ होता है, इसलिए इसको माना गया है। क्वेश्चन नंबर दस है, शारीरिक स्वास्थ्य महत्वपूर्ण है। शारीरिक स्वास्थ्य महत्वपूर्ण है तो किसके लिए दोस्तों? कि शारीरिक स्वास्थ्य जो होता है, फिजिकल हेल्थ इज इम्पोर्टेंट. तो फिजिकल हेल्थ आपका अच्छा है तो यह गुणात्मक जीवन बिताने के लिए सहायक होता है। It helps in leading a quality life. व्यक्ति का मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य महत्वपूर्ण होता है क्योंकि यह व्यक्ति को गुणात्मक जीवन बिताने के लिए सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चीज़ों को करना, बनाना, प्राप्त करना और सीखना किसमें शामिल है? तो दोस्तों doing, making, achieving and learning things are involve in, तो ये सभी इन्वॉल्व होते हैं शिविर में यानी कैंपिंग में, याद रखिएगा।
नेतृत्व को विकसित करना, ठीक है, तो खेलों के खेलना, वस्तुओं को बनाना, उसका अभ्यास करना, ज्ञान प्राप्त करना, नेतृत्व क्षमता को विकसित करना, ये सभी शिविर के माध्यम से संभव होते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, सभी मनोवैज्ञानिकों का लगभग मत है कि खेल प्रेरणा होता है। Almost all physiologist agree that play is the motivation due to. तो दोस्तों मनोवैज्ञानिकों का, सभी मनोवैज्ञानिकों का लगभग कहना है कि प्रेरणा, खेल प्रेरणा होता है। तो खेल प्रेरणा दोस्तों एक संस्कृति की पूर्वी स्थिति होती है, ठीक है। सांस्कृतिक धरोहर क्या है? हमारा खेल है, ठीक है। तो संस्कृति की पूर्वी स्थिति होती है खेल प्रेरणा। खिलाड़ी प्रदर्शन पर उसकी संस्कृति का प्रत्यक्ष परोक्ष दोनों प्रकार का प्रभाव दृष्टिगत होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि चूकर और मलेट शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? तो दोस्तों यह पोलो खेल में होता है। चूकर और मलेट शब्द का प्रयोग किसमें होता है? पोलो में होता है। चूकर इस खेल की अवधि के खंडों को प्रदर्शित करता है, जबकि मलेट जो है पोलो स्टिक को कहते हैं, ठीक है। तो चूकर शब्द पोलो में जो खेल होता है उसकी अवधि को प्रदर्शित करता है, ठीक है। और मलेट शब्द पोलो के स्टिक को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि भारत में ओलंपिक आंदोलन को किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? Olympic moments in India was started by whom? तो दोस्तों यह प्रारंभ किया गया था श्री दोराबजी टाटा के द्वारा। ये भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन यानी भारतीय ओलंपिक संघ, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन आईओए के संस्थापक थे। इसकी आईओए की स्थापना 1927 में हुआ और ये भारत में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के प्रथम सदस्य भी निर्वाचित हुए थे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों, आईओए की वर्तमान अध्यक्ष पीटी उषा है, जो प्रथम महिला अध्यक्ष बनी है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्न में से किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? Which of the following does not provide energy? तो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट, जैसे कि हम जानते हैं कि कार्य के आधार पर पोषक तत्वों को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। ऊर्जा प्रदान करने वाले, जिसमें कार्बोहाइड्रेट और वसा आता है, शरीर का मरम्मत, टूट फूट का मरम्मत, कोशिकाओं का निर्माण करने वाले प्रोटीन, एंड तीसरा शरीर की रक्षा करने वाले आपका विटामिन एंड खनिज लवण होते हैं। तो इसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा तीनों ऊर्जा प्रदान करते हैं, बट आपका विटामिन जो है और मिनरल्स कोई भी ऊर्जा प्रदान नहीं करता। तो विटामिन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। विटामिन एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है और जो शरीर की सामान्य वृद्धि और रोगों से रक्षा के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। विटामिन से कोई कैलोरी प्राप्त नहीं होती, परंतु ये शरीर के उपापचय यानी मेटाबॉलिज्म में रासायनिक प्रतिक्रियाओं के नियमन के लिए अत्यंत आवश्यक होता है।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, स्क्वैश खेल सर्वप्रथम किस देश में खेला गया? In which country was the game of squash first played? तो दोस्तों स्क्वैश खेल जो है सबसे पहले इंग्लैंड में खेला गया। स्क्वैश खेल का जन्म 1817 में इंग्लैंड में हुआ। अमेरिका में 1907 ईस्वी में इसकी प्रथम प्रतियोगिता हुई। इस खेल की सर्वोच्च संस्था इंटरनेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप प्रतियोगिता उन्नीस सौ छिहत्तर में आयोजित किया गया। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, वह एशियाई खेल जिसमें पीटी उषा चार स्वर्ण पदक जीतकर उड़न परी कहलाई थी। Which Asian Games was by PT Usha and was called Udan Pari, flying Pari after swimming winning four gold medals. तो दोस्तों वह कौन सा एशियाई खेल था? तो उन्नीस सौ छियासी का, उन्नीस सौ छियासी का सियोल एशियन गेम में पीटी उषा ने चार स्वर्ण पदक जीतकर गौरव हासिल किया था और इनको उड़न परी कहा गया। क्वेश्चन नंबर अठारह है, रेबीज या हाइड्रोफोबिया रोग होता है। तो दोस्तों रेबीज जो है एक वायरस के द्वारा फैलने वाला रोग है। रेबीज क्या है? संक्रमित स्तनधारियों को काटने से फैलता है। रेबीज को हम अलर्क रोग या हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं या रैप्डो वायरस के द्वारा फैलता है। रेबीज जो है वो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है और शरीर पानी से डर डर लगता है, इसमें श्वास लेने में परेशानी होती है और रोगी रेबीज रोग पाल, पागल कुत्ते के काटने से फैलता है। यह वायरस द्वारा होता है। पागल कुत्ता एक दिन के अंदर मर जाता है। यदि कुत्ता नहीं मरता है तो व्यक्ति सुरक्षित रहता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो दोस्तों आप सबको पता है नेशनल गेम कनाडा का है बर्फ पर हॉकी, आइस हॉकी, ठीक है। और सोलहवीं राष्ट्रमंडल खेल में कनाडा इसमें तीसरे स्थान पर रहा, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने इस खेल में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। क्वेश्चन नंबर बीस है, शिक्षा में शारीरिक शिक्षा के महत्व की शुरुआत कब से मानी जाती है? When is the importance of physical education in education considered to have started? तो शिक्षा में शारीरिक शिक्षा की महत्व की शुरुआत हुआ अठारहवीं शताब्दी में। कब शुरुआत हुआ? अठारहवीं शताब्दी में, जब फ्रांसीसी सुधारक रूसो ने बच्चों की शिक्षा को मानसिक अथवा शारीरिक भागों में बांटे, संपूर्ण विकास पर बल दिया। उसने बच्चों की प्राकृतिक क्रियाओं के माध्यम से शिक्षा देने पर भी बल दिया, क्योंकि रूसो क्या है? प्रकृतिवाद के जनक हैं। आज के युग में यह समझा जाने लगा है कि बिना शारीरिक कार्यक्रम का सहारा लिए व्यक्ति का संपूर्ण विकास नहीं हो सकता।
क्वेश्चन नंबर 21 है, हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा है। Which is the autobiography of hockey wizard Major Dhyanchand? तो इनकी ऑटोबायोग्राफी यानी आत्मकथा का नाम है गोल। क्या है? गोल। और इनके जन्म दिवस 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय खेल दिवस मनाने का शुरुआत 29 अगस्त 1955 से हुआ है। क्वेश्चन नंबर 22 है, स्वेथलिंग कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों स्वेथलिंग कप, कप जो है विश्व टेबल टेनिस पुरुष से संबंधित है, याद रखिएगा, विश्व टेबल टेनिस पुरुष इससे संबंधित। इसके अतिरिक्त सेंट वाइड्रा ब्राइडवास कप, ईरान कप आदि टेबल टेनिस से संबंधित है। उसके अलावा Barna Block cup, Pithapuram cup, Jayalakshmi cup महिला के लिए और श्रावणकोर कप महिला एकल के लिए, Rajkumari challenge cup, Ramanuj trophy, Padmavati cup, Swaythling cup, Indira cup, Electra Swarna cup, Gulf cup, Kabilan cup, Saint Bride box cup आदि इसमें पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है, हॉकी के मैदान में गोल पोस्टों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो दोस्तों जो गोल पोस्ट होता है हॉकी का, जैसा कि आप जानते हैं हॉकी का जो ग्राउंड होता है वो सौ गुणे साठ गज का होता है और इसके जो है गोल पोस्टों की जो लंबाई होती है, इसमें गोल पोस्ट के बीच की दूरी पूछा है, यानी लंबाई पूछा है, तो 4 गज होती है। कितना होती है? 4 गज, यानी 3.66 मीटर। और गोल पोस्ट की ऊंचाई जो होती है 7 फुट होती है, 2.14 मीटर। और बैकबोर्ड की ऊंचाई 18 इंच होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, मानव में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों 23 जोड़ी होती है, आप सबको पता है 23 जोड़ी, जिसमें से 22 जोड़े जो है ऑटोसोम्स होते हैं जो अपने ही समान कोशिका विभाजन करते हैं, और 23वां जोड़ी लिंग गुणसूत्र होता है जो पुरुषों में एक्स एक्स, एक्स वाई और महिलाओं में एक्स पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 है, सिद्धांत और व्यवहार में वक्ष का सही मापन लेना चाहिए। तो सिद्धांत में और व्यवहार में वक्ष का सही मापन सामान्य श्वसन के अंत में लिया जाता है।
सामान्य श्वसन के वह अंत में लिया जाता है, उचित होता है, क्योंकि वक्ष की वास्तविक स्थिति होती है वह उस समय जो शारीरिक विकास की स्थिति स्पष्ट करती है। क्वेश्चन नंबर 26 है, नियमित व्यायाम हमारे रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को किस तरह प्रभावित करता है? तो दोस्तों कोलेस्ट्रॉल दो प्रकार का होता है, एचडीएल और एलडीएल। एचडीएल जो है हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, जो हमारी बॉडी के लिए अच्छा होता है, गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। और एलडीएल जो होता है लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन हमारी बॉडी के लिए अच्छा नहीं होता है, बैड कोलेस्ट्रॉल होता है। जब हम नियमित व्यायाम करते हैं तो हमारी जो वाहिनियाँ होती है, रक्त वाहिनियाँ, उसमें जो है कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है, उसमें बैड कोलेस्ट्रॉल घटता है और गुड कोलेस्ट्रॉल एचडीएल की मात्रा बढ़ता है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? छब्बीस का छब्बीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एचडीएल की मात्रा को बढ़ाता है तथा एचडीएल की मात्रा को कम करता है। Increase the amount of HDL and reduce the amount of LDL. ठीक है, तो नियमित व्यायाम करने से हमारे शरीर में रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी आती है। रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर का सीधा संबंध रक्त दबाव, ब्लड प्रेशर से होता है, क्योंकि जब रक्तवाहिनियों में जो कोलेस्ट्रॉल, बैड कोलेस्ट्रॉल जम जाता है तो जो ब्लड जो है सर्कुलेशन अच्छा से नहीं हो पाता, उसमें रुकावट आने लगती है, तो कभी-कभी नसें फट जाती हैं, जिसे हेमरेज कहा जाता है। तो दोस्तों जैसा कि इसलिए ब्लड प्रेशर के रोगियों को हल्के व्यायाम नियमित रूप से कराए जाते हैं ताकि उनके रक्त में कोलेस्ट्रॉल पर दो तरफा प्रभाव पड़ता है, यानी कि एचडीएल की मात्रा बढ़ती है और यानी गुड कोलेस्ट्रॉल एचडीएल की मात्रा बढ़ती है और बैड कोलेस्ट्रॉल एलडीएल की मात्रा कम होती है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, शून्य परिकल्पना को जाना जाता है, null hypothesis is known as. तो शून्य परिकल्पना को हम अंतर्रहित परिकल्पना के नाम से जानते हैं, यानी किसी सांख्यिकी परीक्षण में एक सामान्य दृष्टिकोण यह होता है कि प्रेक्षित परिणाम को एक निश्चित परिकल्पना यानी हाइपोथेसिस के सापेक्ष समझा जाता है, जिसे शून्य परिकल्पना कहते हैं। यह शून्य परिकल्पना सदैव एक अंतर्रहित स्थिति को व्यक्त करता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, यह लिगामेंट की चोट है। दोस्तों आप जानते हैं कि जो लिगामेंट होता है दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है और जो टेंडन होता है वो दो कंकाल मांसपेशियों को इसके लिए हड्डियों से जोड़ता है। तो लिगामेंट जो होता है इसकी चोट जो होता है अत्यधिक खींचने से जो होता है चोट, उसको मोच कहते हैं यानी स्प्रेन। और जो मांसपेशी और टेंडन की चोट होती है उसको स्ट्रेन यानी खिंचाव कहते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, जीवन और खेलों की सक्षमता का क्या आधार समझा जाता है? What is the considered the basic of fitness for life and sports?
तो दोस्तों जीवन और खेलों की सक्षमता का आधार समझा जाता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा शारीरिक नियंत्रण और न्यूरोमस्कुलर सामंजस्य। शारीरिक नियंत्रण और न्यूरोमस्कुलर सामंजस्य। तो न्यूरोमस्कुलर सामंजस्य यानी न्यूरॉन और मस्कुलर दोनों का सामंजस्य। इस बात संबंध इस बात से है कि यह किस प्रकार सक्षमता के साथ पेशियों को किसी विशिष्ट कार्य हेतु संलग्न करता है। न्यूरोमस्कुलर तंत्र शरीर में दो प्रकार से सामंजस्य स्थापित करते हैं, इंट्रामस्कुलर सामंजस्य एंड दूसरा इंटरमस्कुलर सामंजस्य। ये दोनों प्रकार के सामंजस्य शरीर में जितने ही उन्नत होंगे उतने ही हमारे जीवन में कार्यकलापों तथा खेलकूद की क्षमता के लिए लाभदायक होंगे। क्वेश्चन नंबर तीस है, विशिष्ट एवं स्पष्ट तरीका जिससे ध्येय को प्राप्त कर सकते हैं, specific and clear way to achieve the goal. तो दोस्तों किसी भी गोल को अचीव करने के लिए छोटे-छोटे उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव होते हैं जो उद्देश्य की लक्ष्य की तरफ ले जाते हैं, तो उद्देश्य आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो किसी के कार्य जैसे कि शारीरिक शिक्षा या व्यायाम करना या इन्हें जानने समझने का उद्देश्य एक ध्येय को प्राप्त करना होता है। यह वह ध्येय कुछ भी हो सकता है, जैसे मजबूत शारीरिक स्थिति या अच्छा मानसिक स्वास्थ्य या किसी प्रतियोगिता में सर्वोत्तम प्रदर्शन करना। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, जांच के विकास के लिए सबसे अच्छा व्यायाम है। जांच नहीं है दोस्तों, यहाँ पे जांग होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे जांग यानी कि फीमर के विकास के लिए बेस्ट एक्सरसाइज है। दोस्तों वजन लेकर के अधि बैठक करना, तो वजन के साथ अधि बैठक करना, ऐसा करेंगे तो आपका स्क्वाट्स वेटेज स्क्वाट्स वजन के साथ अधि बैठक करने से जांघ का विकास सबसे अच्छा होता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, वेस्ट स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? तो ब्रेस्ट स्ट्रोक जो है यानी कि ब्रेस्ट स्ट्रोक, बेस्ट नहीं है दोस्तों, यहाँ पे ब्रेस्ट है, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक है तो मैं बोल दे रही हूँ शुद्ध शुद्ध ब्रेस्ट स्ट्रोक है, ठीक है। तो ब्रेस्ट स्ट्रोक किससे संबंधित है? तो दोस्तों यह तैराकी से संबंधित है। तैराकी की चार मुख्य शैलियाँ हैं, free style, butterfly, back stroke, breast stroke, जिसमें सबसे तेज तकनीकी है फ्री स्टाइल, उसके बाद बटरफ्लाई, उसके बाद बैक स्ट्रोक, तब लास्ट में ब्रेस्ट स्ट्रोक। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हेपेटाइटिस बी वायरस इनमें से किस रोग हेतु जिम्मेदार है? Hepatitis B virus is responsible for which of the following disease?
तो दोस्तों यह पीलिया रोग होती जिम्मेदार होता है हेपेटाइटिस बी वायरस, जो लीवर को प्रभावित करता है, यकृत को प्रभावित करता है। ठीक है, यह यकृत रोग के लिए जिम्मेदार है तथा यह वायरस से होता है। यकृत का पीलिया रोग रक्त के सीरम में बिलिरुबिन की बिलिरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है और जिससे श्लेष्मिक झिल्ली तथा त्वचा का रंग पीला हो जाता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस चौंतीस है, इरिथ्रोसाइट, ल्यूकोसाइट, थ्रोम्बोसाइट पाए जाते हैं। दोस्तों ये सभी पाए जाते हैं रक्त में। ठीक है, हमारा जो ब्लड होता है दो प्रकार का होता है, ब्लड प्लाज्मा और ब्लड सेल्स। जो प्लाज्मा होता है पूरे रक्त का पचपन परसेंट भाग और जो ब्लड सेल्स होता है पैंतालीस परसेंट भाग होता है। ब्लड सेल्स में हमारा आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स आता है। आरबीसी को हम वैज्ञानिक भाषा में एरिथ्रोसाइट, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट और प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, ग्लाइकोजन के भंडारण हेतु उत्तरदायी अंग है। Which organ is responsible for storing glycogen. दोस्तों इसमें मांसपेशियों में और लीवर में दोनों में एक जमा होता है। तो ग्लाइकोजन के रूप में जब हमको ऊर्जा की आवश्यकता होती है तो यही ग्लाइकोजन ग्लूकोज के रूप में कन्वर्ट होकर हमें ऊर्जा देता है। तो यहाँ पे लीवर आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, प्रोटीन अंतिम रूप से टूटता है। जैसा कि आप जानते हैं जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो अंतिम रूप से टूटता है ग्लूकोज में, प्रोटीन जो है अमीनो एसिड में, वसा जो है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में टूटता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा प्रोटीन अंतिम रूप से टूटता है अमीनो अम्ल में या, या अमीनो एसिड में। जो प्रोटीन जो होता है कार्बन, हाइड्रोजन और nitrogen, carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen, phosphorus, गंधक, आयोडीन से मिलकर बना होता है। जैसे कि जब जबकि जो है आपके कार्बोहाइड्रेट और वसा जो है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है, जबकि प्रोटीन कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के अलावा नाइट्रोजन भी इसमें पाया जाता है। पूर्ण रूप से विखंडित होने के बाद इसे के अणु सरल अमीनो अम्लों में टूटते हैं, अतः प्रोटीन अमीनो अम्लों में टूटता है अंतिम रूप से। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, टाइफाइड नामक जीवाणु किससे होता है? टाइफाइड जो है किस जीवाणु से होता है? तो यह साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से होता है टाइफाइड, जिसे हम आंत्र ज्वर भी बोलते हैं, जिसे हम मियादी बुखार या आंत्र ज्वर या मोती झरा भी बोलते हैं टाइफाइड को, जो साल्मोनेला टाइफी एबस्थैला टाइफी नामक बैक्टीरिया से फैलता है। यह आंतों को, पाचन तंत्र को प्रभावित करता है। इसमें ज्वर आता है, दुर्बलता आता है, आंतों में छेद हो जाता है।
इसकी उद्भवन अवधि पाँच से बीस दिन तक होता है। यह रोग पानी की गंदगी से फैलता है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का कि व्यक्तिगत भेद इनके कारण होते हैं। Individual differences are causes by. तो कई बार मैं बता चुकी हूँ कि दोस्तों एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से अगर अंतर है तो दो कारण हैं, एक हेरिडिटी और एक इन्वायरमेंट। ठीक है, तो वंशानुक्रम वातावरण का प्रभाव, ठीक है, इनहेरिटेंस एंड इन्वायरमेंटल इफेक्ट्स। जैसे कि व्यक्तिगत अंतर में शारीरिक और बौद्धिक अंतर पर अनुवांशिकता का ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, हेरिडिटी का, आ, तो वातावरण का कम। जबकि सामाजिक नैतिक विचार जो होते हैं, संस्कृति होते हैं, आ, इसमें अंतरों को में वातावरण यानी इन्वायरमेंट का ज़्यादा प्रभाव पड़ता है और अनुवांशिकता का कम। इस प्रकार जो पर्सनालिटी है, व्यक्तिगत भेद है एक दूसरे में, या अनुवांशिकता वातावरण दोनों को प्रभावित करता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में अड़तीस एम सी के क्वेश्चन। I hope कि सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय।